इससे बढ़िया तो अंग्रेज़ों का शासन था।
देखो, जो भी गलत करेगा, चाहे वो कोई भी हो, कानून अपना काम करेगा।
कानून अपना काम जब कर रहा है, जब विपक्ष सक्रिय हुआ, विपक्ष ने दबाव बनाया, तब कानून अपना काम किया।
बीजेपी के पास मुद्दा क्या है? किस मुद्दे पे आप वापसी करोगे? बेरोज।
भगवा कलर जो है वो शांति का प्रतीक है, विकास का प्रतीक है, गुंडई को खत्म करने का प्रतीक है।
चुनावी रणभेरी बच चुकी है, आचार संहिता प्रभावी हो चुकी है और ऐसे में इस बार उत्तर प्रदेश में क्या योगी आदित्यनाथ सरकार वापसी करेगी या एक बार फिर से अखिलेश राज होगा? क्या बताइए, पाँच साल योगी सरकार का सोच ईमानदार, काम दमदार, एक बार फिर से योगी सरकार। इस नारे के साथ आप दोबारा आप योगी आदित्यनाथ के चेहरे पर चुनाव लड़ रहे हैं, तो क्या देख रहे हैं, किस तरह का माहौल नजर आ रहा है?
आपने जैसे अखिलेश जी का नाम लिया तो उत्तर प्रदेश की जो भोली भाली जनता है, अखिलेश जी का नाम सुन के डर जाती है कि 2022 में गलती से ही आना जाए, फिर वो गुंडई और अराजकता, बलात्कार, लूटपाट, अपहरण ना बढ़ जाए। इससे जनता के बीच में अखिलेश जी का नाम जैसे ही लाल टोपी दिखती है, खतरा सा होना लगता है।
अखिलेश यादव कहते हैं लाल टोपी तो भावनाओं का रंग है, ऊर्जा का रंग है।
नहीं नहीं, भावनाओं का रंग नहीं है, भावनाओं का रंग नहीं है, ये उत्तर प्रदेश में खतरे का खतरे का रंग हो गया है, खतरे का रंग हो गया है।
लाल टोपी, आप तो लाल तिलक भी लगाए हुए, जिस लाल टोपी बात कर रहे हैं उसी का तिलक लगाए हुए
भगवा भगवा कलर जो है वो शांति का प्रतीक है, विकास का प्रतीक है, गुंडई को खत्म करने का प्रतीक है। यहाँ होमगार्ड भी अंधेरे में टाए टाए कर दे मुंह से तो अपराधी डर जाता है, यहाँ अपराधी डर जाता है टाए टाए करने से।
जाता है। कुछ आप भी ऐसे ही कहना चाह रहे हैं? आपको क्या लग रहा है, किन आ,
बिल्कुल, मैं ये कहना चाहता हूँ, हमारी जो पार्टी ने जो योगी जी ने, भाजपा भाजपा ने जो काम किया है, योगी जी ने जो काम किया है, मोदी जी ने जो काम किया, तमाम योजनाएं चलाई हैं और इन योजनाओं के कारण हर गरीब के तबके को इसमें लाभ मिला है और अभी भी मिला है।
कौन सी पार्टी है आपकी? हम्म
चाहे स्कूलों का सौंदर्यीकरण हो, चाहे स्कूलों में काम हो, चाहे स्कूलों में पहले बेंच ज़मीन पे बैठा करते थे, छत
सवाल यह है कि आ, एक आपकी जनविश्वास यात्रा, एक तरफ समाजवादी पार्टी की विजय रथ यात्रा, दो दोनों तरफ कहा जाए रथ यात्रा वर्सेस रथ यात्रा है, लेकिन क्या लग रहा है इस समय लगातार इस समय एक जो रथ यात्रा है अखिलेश यादव, भीड़ बहुत उमड़ रही है जो जनविश्वास यात्रा में नजर नहीं आ रही।
नहीं, जनविश्वास यात्रा में भी भीड़ उमड़ी है, लेकिन क्या है, टाइम टाइम गलत रहा है और भीड़ इतनी ज़्यादा होती है, रात रात तक रात तक रात तक
किस मुद्दे पर आपकी सरकार दोबारा वापसी कर रही है? किस मुद्दे पर आपकी सरकार दोबारा?
विकास के विकास के मुद्दे पर निश्चित रूप से हम विकास पे और हिंदुत्व पे, जहां 500 साल पुराना मंदिर का निर्माण नहीं हो पा रहा था, तमाम कांग्रेस सरकार, सपा बसपा ने इसका विरोध किया था, गोलियां चलाई थी।
देखिए, मंदिर का निर्माण सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर, माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर हो रहा है। और रही बात जन विश्वास, समाजवादी विजय रथ यात्रा की और इनकी जन विश्वास यात्रा की, जिनकी जन विश्वास यात्रा एक चाउमीन के ठेले की तरह है। और आदरणीय अखिलेश जी के को
अखिलेश यादव मजे ले रहे हैं, अखिलेश यादव कहीं ना कहीं तंज कस रहे हैं, बोले चाउमीन का ठेला है।
देखो, हमारी छह जनवास विश्वास यात्रा निकल रही है, इनकी विजय यात्रा निकल रही है। ये आत्मविश्वास से इतने भरे हुए हैं, ये आत्मविश्वास इनका अधूरा रहेगा। जन विश्वास यात्रा पर उत्तर प्रदेश की जनता को विश्वास है।
क्या लग रहा है आपको जन विश्वास यात्रा से जनता में विश्वास कायम हो रहा है या विजय यात्रा से क्या लग रहा है कि समाजवादी पार्टी विजय प्राप्त करती दिख रही है?
जी। हमारी बीजे बीजेपी गवर्नमेंट जन से ही है और जन के साथ ही है और सबके साथ लगी हुई है।
हम्म।
हर योजनाएँ सबको दे रही हैं, सबके पास आ रहे हैं, विकास हो रहा है।
यानी सबका साथ सबका विकास हो रहा है। आप कैसे देखते हैं, क्या लग रहा है? बिल्कुल आगरा तो वो शहर है जहाँ पूरे ज़िले में नौ की नौ सीटें बीजेपी को, तीन सांसद हैं, एक राज्यसभा दो लोकसभा, वो भी बीजेपी को, यानी पूरी झोली आगरा की जनता ने भर दी है। क्या देखते हैं आप, चुनाव बिल्कुल नज़दीक है, क्या लग रहा है, किस तरह का माहौल है, पॉलिटिकल बयार किधर बह रही है?
अब देखने में तो समझ में नहीं आ रहा अभी कितना क्या चल रहा है।
फाइट नजर आ रही है, किस किसमें फाइट नजर आ रही है आपको?
हाँ अच्छी फाइट है दोनों में। दो ही लोगों में फाइट है अखिलेश जी में और योगी जी में।
योगी जी में। क्या लग रहा है, किस तरह का माहौल नजर आ रहा है पॉलिटिकल?
पॉलिटिकल माहौल तो सर बीजेपी का ही है।
बीजेपी का कैसे लग रहा है, किन मुद्दों पर बीजेपी द्वारा वापसी कर रही है?
बाबा बड़े
आप बताइए, पांच साल आपने योगी आदित्यनाथ सरकार को देखा, ऐसी क्या चीजें रही जो आपकी जिंदगी में खुशहाली आई हो, तब्दीली आई हो, इसलिए आप कह रहे हो कि हम दोबारा एक बार फिर से योगी सरकार को चुनेंगे?
देखिए सबसे पहले तो गुंडागर्दी बहुत कम हुई।
हम्म।
बहुत ज़्यादा जो अराजकता का माहौल था वो सब ख़त्म हो गया और बड़े बड़े गुंडों पर बुलडोज़र चलाए और जो बुलडोज़र अभी और आगे बहुत अच्छे तरीके से चलेगा।
हाँ। हम्म। हम्म। यानी आपको लग रहा है कि कानून व्यवस्था से जिंदगी में कहीं सुकून शांति रही है, अराजकता नहीं फैली है।
हाँ जी हाँ जी।
तो क्या लग रहा है, और भी लोग हैं धीरे धीरे रिएक्शन ले रहे हैं, आप बताइए कैसे देखते हैं पांच साल क्या लग रहा है, अब एक बार वापसी या सत्ता परिवर्तन?
इस बार योगी सरकार बिल्कुल भी नहीं आ रही है, क्योंकि अखिलेश यादव का जन सैलाब देख रहे देख रहे हो किस तरीके से चल रहा है, बहुत जन सैलाब है और विकास पे अब एक बार फिर से समाजवादी पार्टी वापस वापसी आ रही है।
हम्म। हम्म। अच्छा, दोबारा वापसी कर रही है, तो क्या लग रहा है आपको? रिंकू जी लाल टोपी लगाएं, रेड अलर्ट कहते हैं प्रधानमंत्री,
भाई लाल टोपी तो हम समाजवादियों का रंग है, लाल टोपी हनुमान जी का रंग है, लाल टोपी एक समाजवाद, भाईचारा, प्यार मोहब्बत बढ़ाने वाला रंग है। अब ये लोग एक रंग, एक रंगी लाल टोपी का मैं तो क्या समझेंगे, ये हम बहुरंगी हैं, हम सर्व समाज को, सर्व जातियों को, सर्व धर्मों को साथ लेके चलने वाले लोग हैं और उन्हीं की वजह से आज एक बार पुनः उत्तर प्रदेश में समाजवादियों की सरकार की वापसी होने जा रही है।
लाल टोपी दोबारा आप क्या देखते हैं, किस तरह का देख रहे हैं? बिल्कुल आप बिल्कुल बिल्कुल चुनाव नजदीक है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू हो गया है और फर्स्ट फेज में आगरा में चुनाव होना है, कैसे देख रहे हैं?
मैं तो ये देख रहा हूँ कि पिछले जो पिछले सरकार में जो काम हुआ था, आज़ाद हिंदुस्तान में ऐसी सरकार जो अखिलेश जी की सरकार थी, ऐसा काम नहीं हुआ। ये तो घमंडी सरकार है, इसके खिलाफ और क्या
क्या ऐसा आपसे ऐसा क्या आपको लग रहा है, क्यों घमंडी लग रही है?
नहीं, इसके खिलाफ जो भी बोलो ठोंक दो, अंदर ठोंक दो इनको। मतलब इनके खिलाफ ये तो इससे बढ़िया तो अंग्रेजों का शासन था, इससे बढ़िया तो अंग्रेजों का शासन था।
हम्म।
इस सरकार में।
तो हम एक रिएक्शन ले तो आपसे लेना चाहता हूँ, ये एक बिल्कुल आम आदमी है, आम मतदाता कह रहे हैं घमंडी सरकार, ये घमंडी सरकार क्या है?
ये ये ये, ये बता रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई हमारी पार्टी में किसी में घमंड नहीं है और तरीके से कानून की व्यवस्था के साथ में सरकार चल रही है और चलाई है। हाँ, ये तो गुंडों की
आज भी आज भी बड़ी बात है, आज आपके एक मंत्री के करीबी अर्दमन सिंह के करीबी जो ब्लॉक प्रमुख बा है बीजेपी के, उन पर गैंगरेप का आरोप लगा, उनको अरेस्ट कर लिया गया है।
देखो, जो भी गलत करेगा, चाहे वो कोई भी हो, कानून अपना काम करेगा। यहाँ परिवारवाद नहीं है कि परिवारवाद में किसी को बचाया जाए। इनके नेताजी कहते थे बच्चों से गलती हो जाती है, मतलब बलात्कार करने वाले से गलती हो जाती है। हमारे यहाँ कानून अपना काम करेगा, जो गलत होगा वो सलाखों के पीछे जाएगा।
बात तो सही है। बल, बलात्कारियों मतलब बच्चों से गलती हो जाती है ये सवाल तो वाकई में हमेशा समाजवादी पार्टी पे खड़ा रहेगा कि आप आप
अरे भाई आज आगरा में आज आ, आ, आज आगरा में भाजपा के पूर्व मंत्री वर्तमान विधायक रानी पच्चालिका सिंह के और वर्तमान वहां से ब्लॉक प्रमुख ठाकुर लाल सिंह चौहान योगी जी के सजातीय ऐसा लग रहा है जैसे कि योगी जी ने सजातीय लोगों को बलात्कार के लिए पूरे उत्तर प्रदेश में छोड़ रखा हो। आगरा में इतनी बड़ी घटना हो गई और यहाँ सरकार कानून अपना काम जब कर रहा है, जब विपक्ष सक्रिय हुआ, विपक्ष ने दबाव बनाया, तब कानून ने अपना काम किया।
कानून भी तो अपना काम कर रहा है।
रात तक रात तक तो रात तक तो कानून अपना लीपापोती का काम कर रहा था, मगर जब विपक्ष सक्रिय हुआ, विपक्ष ने अपनी पूरी ताकत दिखाई, तब कहीं कानून आगे आया, तब कानून ने थोड़ा बहुत फॉर्मेलिटी के तौर पर गिरफ्तारी की।
तो उनके रात में ही अरेस्टिंग हो गई। यानी यानी आपको लग रहा है कि विपक्ष महत्वपूर्ण भूमिका में इसलिए अब सत्ता पक्ष में आएगा। सत्ता आप कैसे देख रहे हैं? बिल्कुल अब तो कहा जाए चुनावी मुहाने पर है उत्तर प्रदेश जनता के पाले में गेंद है। किस तरफ़ जा रही है? राजनीतिक बाज़ार कहाँ बह रही है?
देखिए मैं चाहता हूँ नई सरकार जो भी बने वो विकास के मुद्दों पर बने लॉ एंड ऑर्डर अच्छा हो और जनता के हित में काम करे जो भी सरकार बने।
हम्म। तो क्या लग रहा है सत्ता परिवर्तन हो रहा है या आपको लग रहा है कि वापसी हो रही है?
परिवर्तन की बाहर आ रही है।
बाहर आ रही है। अच्छा और भी धीरे धीरे लगातार लोगों से रिएक्शन ले रहे हैं। आप बताइए सीनियर सिटीजन है आप आप सरकारी सेवा में रहे हैं कैसे देख रहे हैं किस तरफ़ जा रही है ये राजनीतिक बयार?
बीजेपी सरकार की पचास परसेंट चांस बीजेपी के पचास परसेंट चांस अखिलेश जी के हैं। अभी मैच
अखिलेश जी ये, ये आप बिल्कुल मैच टाई है। क्या लग रहा है कि आपको जैसे जैसे नज़दीक समय आएगा तो चीज़ें होंगी एक एक दल की तरफ़ झुकाव रहेगा?
नेक टू नेक चल रहा है। दस पंद्रह परसेंट मार्जिन से ही सरकार में प्लस माइनस होगा, ज़्यादा लंबा उलटफेर होने वाला नहीं है।
क्या लग रहा है आपको जिस तरह से बिहार में कुछ दस पंद्रह सीटों से ही सरकार बनी या और दूसरे राज्यों का भी हाल ही में रहा है ऐसे तो इसी तरह का रहने वाला सिनारी उत्तर प्रदेश में?
बीजेपी इक्कीस पड़ेगी इसमें, अपर हैंड, अब अभी अपर हैंड है।
इक्कीस अपर हैंड है बीजेपी अभी अपर हैंड है और भी धीरे धीरे लोगों से रिएक्शन ले रहे हैं। आपको क्या लगता है कि एक युवा के तौर पर क्या लगता है कि यूथ आजकल बहुत ही पॉलिटिकली कहा जाए साउंड है, वो देख रहा है कि उत्तर प्रदेश में क्या राजनीतिक घटनाक्रम घट रहा है, किस तरफ़ से देखते हैं?
देखिए, मैं तो यही कहना चाह रहा हूँ कि आने वाले टाइम में बदलाव होगा और जनता भी बदलाव चाहती है। आप देख लो युवा कितना बेरोजगार है। मेरे जैसे हज़ारों युवा हैं युवा हैं जो घर में बेरोजगार बैठे हैं, कहीं पे कोई व्यवस्था नहीं है। आप खाने में देख लीजिए या महंगाई आप देख लीजिए किस स्तर पे बढ़ती जा रही है। और बीजेपी के पास मुद्दा क्या है, किस मुद्दे पे आप वापसी करोगे? बेरोजगारी या कोई भी ऐसी कोई चीज़, आप मुझे एक चीज़ बता दीजिए कि हाँ बीजेपी
क्या लगता है यूथ को लेकर सरकार कह रही पाँच लाख हमने नौकरियाँ दी हैं।
कहाँ पे, आप बता दीजिए
एक युवा के लिए सबसे बड़ा जो कहा जाए फ्यूचर सिक्योरिटी सबसे बड़ा उसके लिए कंसर्न होता है। तो आपको लगता है पाँच लाख नौकरियों में आपके इर्द गिर्द आप जैसे लोग लाभान्वित हुए हैं?
मेरे को, आप एक चीज़ बता दीजिए ना, पाँच लाख, वो पाँच लाख कह रहे हैं, मैं बता मैं मैं कह रहा हूँ दस लोग बता दीजिए आप, मेरे जैसे दस गिना दीजिए, कहाँ पे नौकरी दी है। आप योगी जी कह रहे हैं कि हम डेढ़ करोड़ रोज़गार दे चुके हैं। आपके बैनर कह रहे हैं कि हम डेढ़ लाख दे चुके हैं और न्यूज़ कह रही है पाँच लाख दे चुके हैं। तो आप पहले ये डिसाइड कर लीजिए ना कि सही चीज़ कहाँ पर है।
आपको लग रहा है आंकड़ों की बाजीगरी हो रही है।
हाँ।
तो कुल मिला के अब जो गेंद है वो जनता के पाले पर है। पाँच साल नेताओं के पास सत्ता की चाबी होती है, सत्तारूढ़ दल होता है, वो अपने हिसाब से पूरी तरह से प्रदेश को या देश को चलाता है। तो कुल मिला के कहा जाए इस समय भले ही मौसम में नमी हो, लेकिन जो राजनीतिक तपिश है बढ़ी हुई है और ऐसे में आगरा में फ़र्स्ट फ़ेज़ में इलेक्शन होने जा रहा है और जो जनता है वो भी लगातार इस विमर्श में जुटी हुई है कि इस बार वो ऐसे राजनीतिक दल को चाबी सौंपे जो कहीं ना कहीं जनता की बात करता हो। और ऐसे में सवाल यही है कि समाजवादी पार्टी वर्सेस जो भारतीय जनता पार्टी की जो इस समय लड़ाई है वो और ज़्यादा कहा जाए बिल्कुल नेक टू नेक हो चुकी है। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।